Parle G के बिस्किट तो हम सभी ने खाए हैं और बचपन से खाते आ रहे हैं, लेकिन मैं बोलूं Parle G के GULAB JAMUN। जी हाँ, आज मैंने बनाए हैं Parle G के GULAB JAMUN, वो भी घर पर। आप भी ट्राई कर सकते हो और मैं भी ट्राई कर रही हूँ। आपको बता दूँ इसका टेस्ट कैसा है, ये पूरी वीडियो एंड तक देखना क्योंकि Parle G हम सबका फेवरेट है। आपको पैन लेना है, उसमें Parle G के कुछ बिस्किट्स डाल देने हैं, उसके बाद उसमें दूध को अच्छे से ऐड कर लेना है, ठीक इसी तरीके से जैसे आप देख रहे हो, और इसको अच्छी तरह पकाना है जब तक कि इसका एक डो रेडी ना हो जाए, बिल्कुल आटे की तरह ये ना सॉफ्ट हो जाए। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पर मिल्क बहुत ज़्यादा हो गया था, इसलिए मुझे Parle G के बिस्किट कुछ और ऐड करने पड़े क्योंकि ये थोड़ा सा थिक बनेगा, हमें बोल्स बनाने हैं इसके ऑब्वियसली, तो इसलिए ये थिक बनेगा। इसीलिए मैंने इसको एक नॉन स्टिकी पैन में अच्छे से पकाया था। पकने के बाद मैंने इसको अलग तरीके से एक बर्तन में रख दिया था ठंडा होने के लिए। और दूसरी तरफ मैं बना रही थी चाशनी। चाशनी बनाना तो सभी को आता है, लेकिन मैं कुछ अलग तरीके से बनाती हूँ। मैं केसर भी ऐड करती हूँ, I don't know आप करते हो या नहीं करते हो। और दूसरी चीज़ जो मैं ऐड करती हूँ वो होता है इलायची पाउडर। मैं इलायची को ऊपर से नहीं डालती, इलायची पाउडर यूज़ करती हूँ और उसमें काफ़ी कम शुगर डालती हूँ, उसको अच्छे से पकने देती हूँ और उसका कलर जब चेंज हो जाता है ना, बहुत सुंदर लगता है। दूसरी तरफ मैं अपने ऑयल को गर्म कर रही थी क्योंकि अब मुझे बोल्स बनाने हैं और GULAB JAMUN रेडी करने हैं। ये सारा प्रोसेस बहुत अच्छा लग रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि Parle G मेरे मुंह के अंदर ही है, क्योंकि उसकी खुशबू इतनी स्ट्रॉन्ग थी, पूरे घर में फैल गई थी। बाय गॉड, बोल्स बन के रेडी हो गए थे। दूसरी तरफ चाशनी भी बन गई थी, तो मैंने चाशनी को भी एक बोल के अंदर पोर कर दिया। उसके बाद बारी थी इसको तलने की, तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी Parle G के GULAB JAMUN खाने के लिए। अब वो टाइम आ गया था जब इसको तलने का टाइम था और देखो किस तरीके से ये तला जा रहा है, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही थी। बाय गॉड, आप भी ये बनाओगे ना तो आपको अलग ही लेवल की खुशबू आएगी, बहुत सेटिस्फेक्शन होगी। लेकिन ये मेरे साथ हुआ क्या, सच बता रही हूँ, यहाँ पर आके ना मेरा दिल टूट चुका था क्योंकि ये GULAB JAMUN ही नहीं बन रहे थे भाई। हो सकता है मैंने कुछ गलत स्टाइल में बनाया हो, गलत तरीके से बनाया हो, अच्छे से इसको मिक्स नहीं किया हो, या कुछ भी रीज़न हो सकता है। आप भी घर में बनाना और मुझे अपना रीज़न बताना। मेरी तो ये रेसिपी बिल्कुल हो गई फेल, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। I hope आपको ये देखकर भी अच्छा नहीं लगा होगा क्योंकि ये देखने में ही बहुत अगली लग रहा था, मन भी नहीं कर रहा था खाने का। लेकिन क्या करती, अब बनाया है तो खाना पड़ेगा ना, इसलिए सबसे पहले मैंने ही टेस्ट किया। और देखो कितना सा टेस्ट किया, बहुत ज़्यादा डर लग रहा था टेस्ट करने में भी मुझे, क्योंकि एक तो मैं मीठा नहीं खाती, ऊपर से इतना तगड़ा मीठा, मेरा बिल्कुल मन नहीं कर रहा था। मैंने मगर अपने भाई को खिलाया, ननद को खिला रही थी, उन्होंने मना कर दिया, लेकिन भाई ने बहुत अच्छे मुंह से खाया। आप देख सकते हो कि आप भी बनाओगे Parle G बिस्किट के GULAB JAMUN, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। Bye bye.